और इस वक्त की बड़ी खबर नू से आ रही है जहां हर्याना पुलिस के इंस्पेक्टर पर रेप का मामला दर्च हुआ है बड़ी खबर की जानकारी नू से पहुचाए जा रही है हर्याना पुलिस के एक इंस्पेक्टर पर रेप का मामला दर्च हुआ है महिला सब इंस्प पुलिस से जुड़ी हुई खबर सीनियर अधिकारी ने ये मामला दर्च करवाया है एक महला सब इंस्पेक्टर ने की अपने साथ रेप के आरोप लगाए नू से इस वक्ती बड़ी खबर हर्याणा पुलिस के इंस्पेक्टर पर रेप का मामला दर्च हुआ है और इसी खबर पर जियादा चानकारी के साथ हमारे समवाद दाता जोड़ चुके है एके बखेल एके ये अजीवो गरीब मामला साब में आ रहा है देख रहे हैं हमके सरीके से एक महला सब इंस्पेक्टर ने एक इंस्पेक्टर के उपर रेप की आरोप लगा है इस शादी का ज्छासा दे कर आखिर ये पूरा मामला क्या है जरत अफसीर से बताया हमारे साधिया ये मामला 2015 का है जो महला A.S.I. है उनके उपर एक कोई केस का मामला था जिसको लेकर जो पुल्स A.S.I. है भावर सिंग जिनका नाम है उन्होंने उनके उपर दवाब बनाया कि आपका ये मामला में बंद कर दिया जाएगा इस मामले को आगे नहीं लायेजागा जिसको लेकर उन्होंने जो महला A.S.I. है उसके उपर दवाब बना कर ये एक जो सारे रिक्सम्पन्द थे हो उनके साथ बनाए और काफे लम्बे समय तक इनके दोनों सारे संबत बनते रहे और एक उनोंने उनको एक साधि का जांसा दिया था कि मैं आपसे साधी करूँगा लेकिन यह सारे जब इनके परिवारों को इस बारे में पता चलती है तो दोनों परिवारों में भी खटास प्यादा हो जाती है उसके लिए के एक वर पंचायत भी जोड़ी जाती है परंतु पंचायत में ये दोनों मामले नहीं सुल्चते हैं और फिर आकर में हार कर जो महिला एयसाई है उन्हों नौुम महिला थाना है इसमें अपनी सिकायत दर्ज कराई और उनके किलाप मामला दर्ज कर लिया गया है बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया इस तबाम जानकारी के लिए आप नज़र बनाये रखे हैं आपसे आगे भी अब इस लेती रहेंगे आपको बताते कि शादी का जासा दे कर रेप करने के आरोप लगे हैं आपको बताते कि सीनियर अधिकारी ने मामला तरच करवा है हरियाना पूलिस के इंस्पेक्टर पर रेप का मामला तरच हुआ है और किसी और ने रही बलकि सब इंस्पेक्टर जो महिला सब इंस्पेक्टर है उसने ही रेप के आरोप लगाए